क्या आप भी अधार सेंटर जाना चाहते हैं और आपके अधार सेंटर पे बहुत ही भीरभार रहता है और आप चाहते हैं कि घर बैठे अपने मगाल फोन से लेप्टॉप से अप्वाइमेंट बुक करके हम अधार सेंटर जाएं तो अब आप बहुत ही इजी तरीका से अप् payment करके आप अधार सेंटर जाके आप नया अधार कार्ट बनवा सकते हैं अगर आपके अधार कार्ड बना हुआ है अगर आप चाहते हैं कि उसमें हम कोई भी correction कराई जैसे आपका नाम हो गया, address हो गया, mobile number हो गया, email, id हो गया, date of birth हो गया, gender हो गया, biometric हो गया, जैसे photo fingerprint अगर आप इस सम में कोई भी correction कोई भी सुधार करवाना चाहते हैं तो आप बहुत ही आसानी से appointment book करके आप अधार सेंटर जाके यह सब करवा सकते हैं, सो गाज मैं इंजिनियर राजा और मैं आप से face करता हूँ कि अभी तक आपने मेरे यूटुब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं, तो इस रेर बटन को दबा के यूटुब चैनल को सब्सक्राइब पर लिजिए और इस तरीका का नया नया वीडियो पाई या पर जाना, कि मैं अपने चैनल के अधार कार बर्माना चाहते हैं तो भी अगर आपका अधार कार बना हुआ है, अगर आपने अधार कार में को भी करेक्शन करवाना चाहते हैं, इसे नाम हो गिया है, अडरेस, मुबाइल नंबर, इमेल आईडी, डेट और बाइमेटिक जैसे फोटो, फिंगर प्रिंट, आ आप यहाँ अप्वाइमेंट बुक किये हुए हैं, और आप जो है, यहीं से अप्वाइमेंट बुक करने टाइम में आप्वाइमेंट कर चुके हैं, तो आपको वहाँ पे कोई भी टाम नहीं लेगा, बस आप जाईएगा और आपका टाम स्लोट बुक रहेगा, उस ताम म होगा चलिए वीडियो को सुरू करते हैं अगर आप अधहार सेंटर जाना चाहते हैं नाम डेट औबर्थ अड्रेश बायो मैं फोट नंबर cc कोई से करना है क्या होगा आपको इसी ब्राज्वर को अपन और यहाँ करते हैं तो यहां पर देखिए कि आपको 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 मिल आता है यहां पर करते हैं और आप जो है अपने अधार काड में अधार सेंटर जाके इतने सारे आप वहां पर क्लेक्शन कर वास्कते हैं डéliorयर के लिए आप यहां पर जो एक पामेंट बोक कर सकते हैं नाम एड्रेस मुबाइल नमर इमेल आदे डार्ड पर्थ जैंडर बायोमेटिक फोटो फिंगर पिंट और आयस अपडेट करा सकते हैं तो आप यहां पे आपको अपाइमेंट दो तरीके से बुक कर सकते हैं पहला है यहां पर के बुक एन अपाइमेंट यू आइडी आइस जो है आप यहां पर अपाइमेंट बुक कर सकते हैं और दूसरा है रेस्टार के द्वारा भी आप यहां पे appointment book कर सकते हैं तो हम यहां पे UIDAI से book करेंगे तो यहां पे अपना location चूज कर लेंगे आपके नज़िक में कौन सा पड़ता है वो आप यहां पे चूज कर लेंगे यहां पे आपको धेर सारा मिल जाता है तो आपको इस में से धूंड लेना है कि आप कहां पर अपना appointment book करना चाहते है जैसे मैं यहां पर परटना सेलेक्ट कर लेता हूं तो मैं यहां पर परटना वाले के कर सकते हैं और यहां मैंनेच appointment के लिए बुक कर सकते हैं यहां पर मैं चलूंगा अधार अपडेट पे और यहां स्क्रॉल डोंगर के नीची आएगा नीचा देखिए फरेश अधार environment mobile number date of birth नाम अपडेट करा सकते हैं email id जेंडर इसके बादी एड्रेस अपडेट यहां पर फोटोग्राफी तो आपको क्या अपडेट कराना है वह आपको यहां पर सलेक्ट कर लेना है तो यहां पर इतना सारह कुछ कर सकते हैं तो चलिए पहले आपको क्या करना अपना mobile number कि सब्सक्राइब दक्राइब क्या है हो आपको यहां पर दालना है और में ही डालना है इसके बाद यहां जरीक्ट करेंगे आपके के जो रेजिस्टर मोबाल नमर पर और आपको यहां पे डाल देदा ना है अब यहां पर किलिक करेंगे तो यहां पर देखिए कि आपको सारा ऑप्षन यहां पर open होके आया ताई यहाँ पर देखिए कि accident और non resident का ऑप्शन भी आपको यहाँ पर आया तरह आपकि अपडेट का ऑसने की मैं update किया था तो अब यहाँ पना अधार नम्र डालेंगे यहाँ पर आधार पर जो नाम है on open हो जाका चलिए में आपको यहां पर डालके दिखा देता हूं यहां पर दो किया आपका जो अधार नमर आगिया नाम आउगा अब यहां पर सलगां से है तो मैं भी हार से हुट में कर लूंगा और यहां पर अपना आफ ब convention करेंक्पकर यहां किस हिती पर कराना चाहते हैं वह आपको सबस्क्राइब करेक्षं कर्वाना सबस्ते हिर इस तरीका से आपको ये ह curated यह यहां करेक्षण करवाना चाहदी चाहिए गोटन किसे थे लिए अप यहां पर पर्मान पद्र है जो आपका नाम सब्सक्राइब مधस्क पर्माने, आपना पर और जबत नहीं डिक़े उसके आपको यहां पर इस तरीका से खाली रहेगा और जो नहीं रहेगा डेल कर देना है यहां पर देखिए कि आपको पूरा डेटेल आ चुका है कि आप कहां पर अपना अप्वाइमेंट बुक करना चाहते हैं यहां पर देखिए कि आपको पूरा चीए कंपीड हो चुका है यहां पर किया अप्वाइमेंट जो है आपको यह डिटेल है यहां प्रसम ड इसे इस पर वक्र देते हैं यहां पर देख़े कि आपका जो है यहां पर फायमेंट आक्यु आलड और यहां पर देखि exploring कि सेलेक्ट पाइमेंट मोड है आपको इस तरी कैसे आपको सेलेक्ट करना है और यहां पर और कर सकते हैं या यहां पर प्रमेंट गेटवे से भी कर सकते हैं तो यहां पर प्रमेंट कर सकते हैं तो यहां पर प्रमेंट करना चाहते हैं वह आप यहां से हैं इसमें यहां पर चूज करूंगा देविट कार्ट तो मैं इस पर चूज करूंगा और मैं कलिक करमा जैसे इस पर इसमय ऐसे आपके लिए यह जो है पर पर जो नाम है उब नालेंगे और यहां पर आपको प्रॉसीड वाले के क्लिक कर देना जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो आपके एकाउंट से 50 रिप्या कट हो जाएंगे और आपको जो टाइम मिला है जो डेट मिला है वही टाइम और डेट में आपको सेंटर पर जाना है तो वह सेंटर पर जाने के बाद आपको पैसा नहीं लगेगा और आप जो के लिए आप अपलाई किये हैं वहाँ पर नाम करेक्शन कर दिया जाएगा और आपको कोई भी पैसा वहाँ पर नहीं देना पड़ेगा तो यह बहुत ही सिंपल और सान प्रोसेस है अपने अधार कार्ड में कोई भी करेक्शन करवा सकते हैं या नया अप्वाइमेंट यहां ज़से अपवाइमेंट बुक कर सकते हैं इलों कि वीडियो को पशंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर यह आपने प्रेंट के साथ सेर करिए अगर आपके दिल में क्योंसा हो तो नीचे कॉमंटर बॉक्स में आए जानके कंचिकिक